जय हिंद दोस्तों, मार्केट में एक न्यू आईपीओ की एंट्री हो चुकी है। company का नाम है एवलॉन टेक्नोलॉजीज। 1999 में बनी एवलॉन टेक्नोलॉजीज एक leading fully integrated electronic manufacturing service EMS company है। एवलॉन टेक अदर कंपनीज को इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विस देने का काम करती है। अमेरिका और भारत में इसके 12 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी हैं। ये printed circuit board design और असेंबली से लेकर कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को बनाने तक का काम करती है। company कई इंडस्ट्री वर्टिकल को critical integrated assembly, sub assembly और कंपोनेंट्स को बनाने और डिजाइन सपोर्ट प्रोवाइड कराती है। एवलॉन एक end to end electronic manufacturing service solution provider है, जिसके क्लाइंट लिस्ट में Kyosan India, Joner system, Collins aerospace, E info chips, the US Malabar company, secure a plane technology and Systech corporation जैसे बड़े बड़े नाम हैं। company की ऑर्डर बुक 30 जून 2022 तक 1040 करोड़ रुपए के अराउंड थी। company पर जनवरी 2023 तक 324 करोड़ रुपए का कर्जा था, जो कि इस आईपीओ के थ्रू थोड़ा बहुत कम हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं रेवेन्यू ब्रेकअप की। तो रेवेन्यू ब्रेकअप को देखें तो यहाँ पर टोटल रेवेन्यू का 52% India से आता है, रेस्ट 48% का रेवेन्यू इनका आउट ऑफ India से आता है। इससे ये पता चलता है कि company का रेवेन्यू एक साइड में कहीं भी डिपेंडेंट नहीं है। company जो सर्विस ऑफर कर रही है उसमें design testing, PCB assembly, box build, vertical integration and after market आते हैं। एक ऐसी company है जो सभी सर्विसेज ऑफर कर रही है। Syrma SGS, Kynestech and Elin electronic का आईपीओ रिसेंट में ही मार्केट में आया था और अपने इन्वेस्टर को लिस्टिंग पर अच्छा रिटर्न भी दिया। I hope कि मेरा पिछला वीडियो देखकर आपने भी अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। company के जो प्रोडक्ट्स हैं वो clean energy, automotive, railway, A&D, industrial, telecom, medical and others area में यूज होते हैं। Company only B2B model में काम करती है और यहाँ भी आपको इसका कोई भी कॉम्पिटिटर इतने एरिया को कवर करता नहीं दिखेगा, जो कि company के लिए प्लस पॉइंट है। अब बात कर लेते हैं आईपीओ के ओवरव्यू की। तो आईपीओ के ओवरव्यू को देखें तो टोटल इशू साइज यहाँ पर 865 करोड़ का रखा गया है, जिसमें से 320 करोड़ रुपए का फ्रेश इशू एंड 545 करोड़ रुपए का ऑफर फॉर सेल होगा। आईपीओ 3 अप्रैल से ओपन होगा, 6 अप्रैल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। प्राइस बैंड 415 रुपए से 436 रुपए का रखा गया है। 34 शेयर का एक लॉट होगा। रिटेल पोर्शन 10% का है एंड company की फेस वैल्यू 2 रुपए की है। आईपीओ के ऑब्जेक्टिव को देखें तो यहाँ पर आईपीओ साइज के फ्रेश इशू 320 करोड़ में से 145 करोड़ का यूज लोन के रीपेमेंट के लिए किया जाना है। 90 करोड़ का यूज यहाँ पर वर्किंग कैपिटल के लिए एंड रेस्ट 85 करोड़ का यूज यहाँ पर जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए किया जाएगा। company के फाइनेंशियल को देखें तो company का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हर साल 2 गुना से 3 गुना बढ़ रहा है, जिसे बहुत स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल बोला जा सकता है। company का पैट 2020 में 12 करोड़ का था, 2021 में 23 करोड़ हो गया और 2022 में 68 करोड़ पहुंच गया। नेक्स्ट बारी है पीयर ग्रुप कंपैरिजन की। इससे पहले हम पीयर ग्रुप कंपैरिजन की बात करें, आपको बता दूं कि किसी भी आईपीओ में पैसे लगाने के लिए आपके पास डीमेट अकाउंट का होना जरूरी है। तो India के एक ऐसे ही फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रोकर धन पर अपना डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी लाइफ टाइम टोटली फ्री हैं। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू अपना डीमेट अकाउंट धन पर ओपन कर सकते हैं। company के पीयर ग्रुप कंपैरिजन को देखें तो यहाँ पर company के पीयर में बहुत सी दिग्गज कंपनियां लिस्टेड है, बट हमने यहाँ ओनली दो मेजर कंपनियों को लिया है। यहाँ पर आपको एवलॉन टेक रेवेन्यू वाइज तो छोटी company दिखाई देगी, लेकिन परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पर एवलॉन टेक का कोई जवाब नहीं, कोई तोड़ नहीं। company का रिटर्न ऑन नेटवर्थ 85% के अराउंड है एंड पी रेशो भी दोनों कंपनियों से बहुत कम दिखेगा। एवलॉन टेक का डेट टू इक्विटी रेशो 2022 में 3.64 के अराउंड था, जो कि बहुत ज़्यादा है, बट इस आईपीओ के थ्रू लोन रीपेमेंट के बाद थोड़ा बहुत कम जरूर होगा। एंड फाइनली आईपीओ की ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो इस आईपीओ की GMP फिलहाल अभी 24 से 25 रुपए के अराउंड चल रही है, जो कि 5% के आसपास है। इस GMP में चेंजेस होते रहते हैं, जिसे मैं अपने चैनल के थ्रू आप लोगों को अपडेट करते रहता हूं। company के फाइनेंशियल बहुत तगड़े हैं, पीयर ग्रुप कंपैरिजन में भी company सबसे स्ट्रॉन्ग दिखाई देती है। आईपीओ का वैल्यूएशन थोड़ा सा ज़्यादा लगाया गया है, यहाँ से 5% 10% और कम होता तो ज़्यादा अच्छा होता रिटेल कस्टमर्स के लिए, बट फिर भी short term and long term के लिए पैसे लगाए जा सकते हैं। बट किसी भी प्रकार का कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय जरूर ले लें। एंड जाते जाते एक नज़र डाल लेते हैं आईपीओ के टाइमलाइन पर। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, जैसे कि 3 अप्रैल को आईपीओ ओपन हो रहा है, क्लोज डेट है 6 अप्रैल की, अलॉटमेंट आपको 12 अप्रैल को पता चल जाएगा, रिफंड्स आपके अकाउंट में 13 अप्रैल से प्रोसेस होने चालू हो जाएंगे, शेयर आपके डीमैट अकाउंट में 17 अप्रैल को क्रेडिट कर दिया जाएंगे एंड फाइनली 18 अप्रैल को इस आईपीओ की लिस्टिंग सेकेंडरी मार्केट में हो जाएगी। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को थोड़ी बहुत जानकारी तो ज़रूर मिली होगी। फिर भी कहीं पर कुछ रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।